हेलो, गुड इवनिंग, नमस्कार, welcome to Exampur. मैं अमित पांडे एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपका अपने परिवार Exampur। उम्मीद करते हैं आप स्वस्थ होंगे, कुशल होंगे, मंगल होंगे। और आज एक तांडव क्लास देखने के बाद आपका कहीं ना कहीं पूरा दिन एक सफल तरीके से देखने में लगा, विशेष करके जिसमें आपने देखा कि अलग-अलग पहलुओं को छूते हुए किस तरीके से लगातार सुबह से लेकर के शाम तक विवेक सर आपके साथ जुड़े रहे, जिसमें अलग-अलग तरीके से चाहे हम करंट अफेयर की बात करें, चाहे आपके स्टेटिक जीके की बात करें या फिर सामान्य अध्ययन की बात करें, लगभग हर पहलू को उन्होंने अपनी नज़रिए से आपके साथ शेयर किया, जो कि आने वाले खास करके एनटीपीसी के सेकंड स्टेज के लिए आपका बड़ा इंपॉर्टेंट है। जिन लोगों ने देखा बहुत अच्छी बात है, जिन लोगों ने नहीं देखा वो क्या करेंगे, एक बार फिर से विजिट करेंगे, देखेंगे कि कितना इंपॉर्टेंट सेशन उनके लिए ऑर्गेनाइज किया गया है। और विशेष बात करें तो आप जानते हैं कल विवेक सर का बर्थडे है, तो इस कारण से एडवांस में उनको हैप्पी बर्थडे और उसी संदर्भ में आपको एक बर्थडे गिफ्ट खास करके बर्थडे बॉय के द्वारा आपके लिए प्रेषित किया गया। तो 14 तारीख उनके लिए जीवन का एक खुशहाल दिन है, उन दिवस को हम विशेष रूप से देखेंगे। और आज की अगर जो बात करें तो ध्यान रखिएगा, बिल्कुल जहां पे देख पा रहे हैं नीरज जायसवाल, प्रदीप, अनामिका, पूजा, अयोध्यावासी। चलिए बहुत अच्छी बात है, आप लोग जुड़ जाएं और सेशन को लाइक और शेयर करते रहें। आप ध्यान रखिएगा जो हमने पीछे की क्लासेज कर रखी हैं उसके ऊपर आधारित कुछ आपके क्वेश्चनों के ऊपर हम चर्चा करेंगे, क्योंकि आपकी बड़ी लंबी शिकायत रहती है कि काफ़ी लंबा हो जाता है मैटर, तो समझ में नहीं आता आखिर किस आधार पे हम चीज़ों को देखें। ठीक है, तो उसी आधार पे हम एक एक चीज़ों की एनालिसिस करेंगे। तो आप लोग विधिवत रूप से यहाँ पे जुड़ जाएं और एक एक चीज़ को क्या करें, शेयर कर दें अपने दोस्त, यार, भाई, बहन, मित्री, मित्र या फिर फ्रेंडों के अंतर्गत जो अलग अलग कैटेगरी होती है, चाहे गर्लफ्रेंड चाहे बॉयफ्रेंड, सबके पास क्या करिए इसे शेयर कर दीजिए, क्योंकि ये सेशन खास करके आपके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। चलिए पहले क्वेश्चन से ही शुरुआत करते हैं और क्वेश्चन पहला ये है कि काशी हिंदू विश्वविद्यालय का शिलान्यास किसके द्वारा किया गया? ठीक है, काशी हिंदू विश्वविद्यालय का शिलान्यास किसके द्वारा किया गया? अगर जो इसकी बात करते हैं तो आपके लिए ऑप्शन है, विशेष करके अगर जो बात करें तो कब किया गया, इसका क्वेश्चन है 2 फरवरी, 4 फरवरी या फिर 6 फरवरी या फिर 8 फरवरी। इससे रिलेटेड अगर जो चीज़ों को बात करें तो आपको पता ही है विशेष करके कि बसंत पंचमी का दिवस था और इसी बसंत पंचमी के दिवस पे ही क्या किया गया था, इसका शिलान्यास किया गया था। मूल रूप से अगर बात करें तो आप इसके बारे में लगभग जानते ही हैं कि आपके मदन मोहन मालवीय, किसके द्वारा, आपके मदन मोहन मालवीय, मदन मोहन मालवीय की जब बात करते हैं तो इनके द्वारा इसकी स्थापना की गई। लेकिन हमने बार बार बताया है कि इसके स्थापना के संदर्भ में इसका शिलान्यास, और शिलान्यास की जब बात करते हैं तो आपके लॉर्ड हार्डिंग की बात आती है। ठीक है, लॉर्ड हार्डिंग के समय पे इसकी स्थापना आपके की गई और इसके समय की अगर बात करते हैं तो आपको पता ही है 1916 में, सन 1916 में। और यहीं पे अगर बात करें तो आपके प्रदेश का प्रदेश का सबसे पुराना केंद्रीय विश्वविद्यालय है। ध्यान रखिएगा, कई बार प्रश्न उलझाने के लिए पूछता है, केंद्रीय विश्वविद्यालय के मामले में आपका यही हो जाएगा केंद्रीय विश्वविद्यालय, लेकिन अगर जो आपसे पुराना पूछता है तो ध्यान रखिएगा आपका इलाहाबाद विश्वविद्यालय अठारह सौ सत्तासी में स्थापना। तो ये सारे विशेष टर्म याद रखिएगा। विशेष करके अगर जो इसकी बात करते हैं तो इसकी स्थापना कब की गई, तो बिल्कुल आप सही कह रहे हैं चार फरवरी, ठीक है, बी वाला इसका सही जवाब हो जाएगा। आपके बनारस में विशेष करके अगर जो बात करते हैं तो आज जो वाराणसी नगर है, इसी वाराणसी में क्या किया गया है, आपके बीएचयू या जिसे हम बनारस हिंदू विश्वविद्यालय या फिर काशी हिंदू विश्वविद्यालय कहते हैं, उसका शिलान्यास 4 फरवरी 1916 को लॉर्ड हार्डिंग के द्वारा मदन मोहन के द्वारा स्थापित बसंत पंचमी का दिवस था और प्रदेश के अंतर्गत पहला केंद्रीय विश्वविद्यालय है। और पुराने की जब बात करेंगे तो आपका इलाहाबाद, ये कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, ध्यान रखिएगा। यहीं जब हम काशी हिंदू विश्वविद्यालय की बात करते हैं तो कुछ दिन पहले ही आपको बताया था कि एक यहाँ पे क्या किया गया है, आपके कैंसर अस्पताल का भी उद्घाटन किया गया है इसी विद्यालय के परिसर में, ठीक है। इसके अलावा आप जानते हैं कि यहीं पे एक आपको आईआईटी संस्थान भी देखने मिलता है, आईआईटी बीएचयू के नाम से, और कई सारे अलग-अलग संस्थान आपको देखने मिलते हैं, ठीक है। एक नाम का भी आपको हमने बताया था, विशेष करके आपके बीरबल साहनी, सॉरी बीरबल की बात आ रही है यहाँ पे, जो हमने नाम बताया था विशेष करके लाल जी साहनी की बात करते हैं। लालजी साहनी की जब बात करते हैं तो हमने बताया था कि विशेष करके आपके जौनपुर क्षेत्र से संबंधित है, जो कि डीएनए के फिगर के जन्मदाता माने जाते हैं, और उनकी जब बात करते हैं तो वो यही विद्यालय से क्या हुए थे, पढ़े थे, और बाद में इस विद्यालय के आपके अध्यक्ष वगैरह भी देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो विशेष करके बनारस के बारे में याद रखिएगा। और बनारस में एक और संस्थान प्रमुख रूप से देखने मिलता है, संपूर्णानंद संस्कृत विश्वविद्यालय, ठीक है। संस्थानों के अंतर्गत संपूर्णानंद संस्कृत विश्वविद्यालय, विशेष करके आपके जो उत्तर प्रदेश के दूसरे मुख्यमंत्री थे डॉक्टर संपूर्णानंद, उन्हीं के नाम पे क्या किया गया, इसका नामकरण किया गया है। तो संस्थानों के अंतर्गत हालांकि कई सारे संस्थान हैं, लेकिन इनमें दो तीन नाम बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं जो कि परीक्षा में घूम घूम के पीछे जाते हैं, जिसमें पहला काशी हिंदू विश्वविद्यालय, दूसरा संपूर्णानंद विश्वविद्यालय, और तीसरे की अगर बात करते हैं तो आप जानते हैं महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ, ठीक है। नाम क्या है, महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ। और इस संस्थान की जब बात करते हैं तो ये भी आपके क्या हो जाएगा, आपके बनारस में ही पड़ता है। और एक अगर जो आपको संदर्भ याद आ रहा हो किसके बारे में, हमने बताया था भारत माता मंदिर के बारे में। और भारत माता मंदिर की जब बात करते हैं तो ये मंदिर जो विशेष स्थित है, जहाँ पे इंडिया का जो आज का मैप है उसे संगमरमर के द्वारा बनाया गया है, तो ये मंदिर विशेष करके आपको बनारस में ही देखने को मिलता है, ठीक है। बनारस में आपके महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ के द्वारा ही विशेष इसी विद्यापीठ में ही क्या किया गया है, इसकी स्थापना की गई है। तो ये सारे संदर्भ विशेष याद रखिएगा। बनारस आप जानती हैं गंगा नदी के किनारे स्थित है, मोक्ष नगरी, मुक्तदायिनी नगरी, और फिर आपको कह सकते हैं कि इसे ही जनरली हम क्या कहते हैं, घाटों का नगर और विश्वनाथ नगरी, अलग अलग तरीके से इसके नाम देखने को मिलते हैं। तो ये सारी चीजें विशेष याद रखिएगा। एक मेला यहाँ से विशेष याद रखिएगा, ध्रुपद मेला, संगीत के ऊपर आधारित मेला होता है और उसका संबंध आपके बनारस से ही होता है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं आपके सामने पुनः, और क्वेश्चन कुछ इस तरीके से है और क्वेश्चन का संबंध जो है वो कहीं ना कहीं बौद्ध धर्म से संबंधित है। क्या क्वेश्चन है कि प्रसिद्ध बौद्ध स्थल, क्या कह रहा है, प्रसिद्ध बौद्ध स्थल जेतवन विहार प्रदेश में स्थित है। तो ये आपका जो जेतवन विहार है विशेष करके प्रदेश में स्थित है, तो कहाँ पे? आपके बनारस में, कुशीनगर में, श्रावस्ती में या फिर सिद्धार्थनगर में। विशेष ध्यान रखिएगा, the famous Buddhist site is located in Jetavana Vihar religion. Jetavana Vihar विशेष करके कहाँ पे आपको देखने मिलता है? जाहिर सी बात है बुद्ध धर्म से संबंधित होगा, तो इसका मतलब किसी ने बनवाया होगा बुद्ध के रहने के लिए। सिंपल सी बात होती है, बुद्ध के रहने के लिए विशेष करके इस बिहार, बिहार मतलब ऐसा नहीं होता, बिहार का संदर्भ ऐसा है कि एक ऐसा प्लेस जहां पे आप क्या करते हैं, आप रहते हैं, एक तरीके से आप अपने आवास की जैसे बात करते हैं, जैसे अपने घर पे आप क्या करते हैं, एक बड़ा सा घर बनाते हैं रहने के लिए, अपना फार्म हाउस टाइप का, तो उस तरीके से ये क्या होता है, जेतवन विहार विशेष आपको देखने मिलता है। ठीक है, तो इसका जो संबंध हो जाएगा बिल्कुल अनुभव पाल, बहुत अच्छी बात है। इसकी जब बात करते हैं तो ध्यान रखिएगा इसका जो सही जवाब होगा क्या हो जाएगा, एक बार फिर से आपका श्रावस्ती हो जाएगा। ठीक है, सी वाला आंसर सही हो जाएगा, श्रावस्ती, क्योंकि यहीं पे हमने देखा था विशेष करके एक श्रेष्ठी था, श्रेष्ठी बुद्ध धर्म को मानने वाला, अनाथ पिंडक करके, अनाथ पिंडक करके नाम था इसका, और इसी अनाथ पिंडक ने क्या किया था, बुद्ध के रहने के लिए जेतवन विहार की स्थापना कराई थी। विशेष करके श्रावस्ती की अगर बात करते हैं तो आप जानते हैं बुद्ध के साथ ही साथ जैन धर्म के संबंधित आपको कई सारे साइट भी आपको देखने मिलते हैं, तो इस कारण इसे बौद्ध और जैन धर्म के प्रमुख साइट के रूप में आपको देखने मिलता है। यहीं पे अगर बात करते हैं तो ध्यान रखिएगा कुछ नामों को, जैसे सिद्धार्थनगर की जब बात करते हैं तो यहाँ पे एक जगह पड़ता है लुम्बनी नाम से, और लुम्बनी के जंगलों की जब बात करते हैं तो यहीं पे भगवान बुद्ध का जन्म हुआ था। ठीक है, विशेष करके भगवान बुद्ध का जो जन्म हुआ था वो होता लुम्बनी में। और इसके साथ ही अगर जो आगे बढ़ते चले जाए तो आपको पता ही है कि इन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई थी आपके बोध गया में। ठीक है, बोध गया की जब बात करते हैं तो यहाँ पे इन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई। आगे चल के आपने देखा है सारनाथ, और सारनाथ की जब बात करते हैं जो कि आपके वाराणसी में पड़ता है, यहीं पे इन्होंने क्या किया था, अपना पहला उपदेश दिया था। और इसके अलावा जब आगे आप चलते हैं कुशीनगर, तो कुशीनगर में ही जानते हैं कि इनको निर्वाण की प्राप्ति हुई, अर्थात इनका मृत्यु हुआ। और पीछे ही हमने देखा था कि यहाँ पे महापरिनिर्वाण मंदिर और इसके अलावा विशेष करके महापरिनिर्वाण प्रतिमा वगैरह भी आपको देखने मिलते हैं। ठीक है, जॉर्ज कराइकेल और फिर कनिंघम वगैरह के द्वारा विशेष करके इसकी खुदाई वगैरह की गई थी। और इसी में हम देखते हैं विशेष करके भगवान बुद्ध की लेटी हुई प्रतिमा, ये सारी चीजें आपको देखने मिलती हैं। ठीक है, श्रावस्ती की अगर बात करते हैं तो एक चीज और याद रखिएगा, विशेष करके श्रावस्ती की ही बात करते हैं तो यहाँ पे एक और आपको विशेष करके स्तूप देखने मिलता है जिसका नाम है अंगुलीमाल का स्तूप। अंगुलीमाल का स्तूप जो है, जो कि एक प्रसिद्ध डाकू था, वो वहीं पे देखने मिलता है। और कुशीनगर की अगर बात करते हैं तो आप जानते हैं कुशीनगर में एक साइट है विशेष करके रामभर स्तूप, ठीक है। तो रामभर स्तूप की जब बात करते हैं, अच्छा स्तूपों का संदर्भ विशेष याद रखिएगा, ऐसी मान्यता है कि जो भगवान बुद्ध के जन्म के संबंधित अवशेष होते हैं, इन अवशेषों को क्या किया जाता था, यहाँ पे रख करके और उसके ऊपर बड़े-बड़े आपके स्तूप बना दिए जाते थे। हमारे प्रदेश से बाहर भी एक स्तूप है, कई बार परीक्षा में पूछा गया है, बड़ा इंपॉर्टेंट होता है, ध्यान रखिएगा, सांची का स्तूप, ठीक है, सांची का स्तूप। और सांची के स्तूप की जब बात करते हैं तो ये आज के मध्य प्रदेश में पड़ता है, ठीक है, मध्य प्रदेश राज्य में विशेष करके सांची का स्तूप पड़ता है। हालांकि ध्यान रखिएगा कि हमारे प्रदेश में अगर जो हम बुद्ध धर्म की बात करते हैं तो आप बुद्ध के जन्म की, बुद्ध के ज्ञान प्राप्ति की, बुद्ध के मृत्यु की और बुद्ध के पहले उपदेश की अलग अलग संदर्भ देखते हैं। और इसी कारण से संयोग से हम क्या कहते हैं, अपने प्रदेश को ही बौद्ध धर्म का पालना भी कहते हैं। क्या कहते हैं? बौद्ध धर्म का पालना भी जो कहा जाता है वो आपके उत्तर प्रदेश को ही संभवतः इसी कारण कहा जाता है। क्यों? क्योंकि बुद्ध धर्म का जो जन्म हुआ, कहीं ना कहीं इसका जो ग्रोथ हुआ वो पूर्ण रूप से आपके प्रदेश में ही हुआ, तो इस कारण बड़ा इंपॉर्टेंट नाम देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट विशेष करके याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने कुछ किले वगैरह से लेकर के। क्वेश्चन क्या है कि प्रसिद्ध विजयगढ़ का किला प्रदेश के किस जिले में स्थित है? जो आपका एक किला है विजयगढ़ के किले के नाम से, और इसकी जब बात करते हैं तो आपको कहाँ पे देखने को मिलता है, ठीक है, बनारस में, कन्नौज में, जौनपुर में या फिर सोनभद्र में, ठीक। इसका सही जवाब क्या होगा? विशेष करके विजयगढ़ का किला, विजयगढ़ का किला, इसकी जब बात करते हैं तो ये आपको कहाँ पे देखने मिलती है? शिवम शुक्ला जी जल्दी बताएं, विजयगढ़ का किला। अच्छा, विजयगढ़ की जब हम बात करते हैं तो हमने आपको रिलेट भी कराया था कि एक स्टोरी आती थी और आपने सुना भी होगा चंद्रकांता नाम से, ठीक है, चंद्रकांता नाम से एक आपकी बुक है, उसके अंतर्गत क्या किया गया है, इस विजयगढ़ किले के बारे में पूर्ण रूप से डिटेल करके बताया गया है। चंद्रकांता एक सीरियल बेस के ऊपर बन चुका है, तो चंद्रकांता से संबंधित है विजयगढ़ किला, नौगढ़ विजयगढ़, दोनों नाम आपको देखने मिलते हैं। बिल्कुल बहुत अच्छी बात की आपने, इसका जो सही जवाब हो जाएगा आपका बिल्कुल डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। बहुत अच्छी बात है ममता यादव। इसकी जब बात करते हैं तो आपका डी सोनभद्र इसका सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। सोनभद्र में ही देखा था हमने विजयगढ़ किला, विशेष करके जो बनारस घराने के आपके राजा हुआ करते थे, बनारस लोकेशन के जो आपके राजा हुआ करते थे राजा चैत सिंह, विशेष करके राजा चैत सिंह की जब बात करते हैं तो इन्होंने क्या किया था, इस किले का एक तरीके से कह सकते हैं निर्माण किया और इसमें शासन वगैरह भी किया था। तो चैत सिंह जो कि बनारस के राजा थे, इनके द्वारा ही सोनभद्र में एक विजयगढ़ किला नाम से आपको देखने को मिलता है, ठीक है। विजय, विजयगढ़ किला जिसके ऊपर इन्होंने शासन किया था। हालांकि इसके अलावा अगर बात करते हैं तो और कई सारे किले हैं, जैसे एक किला है आपका अगोरी किला, अगोरी किला, इसकी जब बात करते हैं तो यहाँ पे भी बनारस के ही लोगों के द्वारा विशेष शासन किया गया और जिसमें एक प्रमुख नाम देखने मिलता है मदन शाह का, विशेष करके एक नाम देखने मिलता है मदन शाह। यहाँ के बनारस के लोकल राजा मदन शाह के द्वारा इस अगोरी किला के ऊपर शासन किया गया। और इसी के अलावा अगर जो बात करते हैं तो ध्यान रखिएगा एक और किला होता है सोढ़रीगढ़ का किला, सोढ़रीगढ़ का किला। और सोढ़रीगढ़ के किले की जब बात करते हैं तो ध्यान रखिएगा यहाँ पे जो यहाँ के लोकल राजा हुआ करते थे, खास करके अगर जो बात करें तो उन संदर्भ में अगर जो बात किया जाए तो आपके गढ़वाल के राजा, कहाँ के, गढ़वाल प्रदेश के जो राजा हुआ करते थे, इन्हीं के द्वारा विशेष करके क्या किया गया था, इस पे शासन प्रशासन किया गया था। सोनभद्र अगर बात करते हैं तो भारत के संदर्भ में इसे हम भारत का स्विट्जरलैंड भी कहते हैं, ठीक है। स्विट्जरलैंड क्यों? क्योंकि यहाँ पे नेचर बहुत समृद्ध है, खास करके आपके कई सारे झरने और कई सारे फॉल। इसके साथ ही वनों की जब बात करते हैं तो वनों की मात्रा आपकी अत्यधिक देखने मिलती है और इस कारण से ही आपका इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। तो इन सब सारी चीज़ों को विशेष याद रखिएगा। चलिए इसके साथ ही अगर बात करते हैं तो आपके लिए नेक्स्ट क्वेश्चन फिर से एक बार, और नेक्स्ट क्वेश्चन कुछ इस तरीके से है, जहांगीर और खास करके मुगल बादशाहों को लेकर के क्वेश्चन इस तरीके से है कि मुगल बादशाह जहांगीर, क्या है, मुगल बादशाह जहांगीर के पुत्र खुसरो की कब्र कहाँ पे, खुसरो की कब्र प्रदेश के किस जिले में स्थित है? अगर बात किया जाए तो आपके आगरा में, फतेहपुर सीकरी में, या फिर आपके प्रयागराज में, या फिर आपके लखनऊ में। जो आपके मुगल बादशाह कई सारे हुआ करते थे उसमें एक बड़ा इंपॉर्टेंट नाम जहांगीर, और जहांगीर की जब बात करते हैं तो इसके पुत्र हुआ करता था खुसरो, तो खुसरो की कब्र विशेष करके कहाँ पे स्थित है? जी, खुसरो की कब्र विशेष करके कहाँ पे स्थित है, और इसकी जब बात करते हैं तो इसका सही जवाब क्या होगा? ध्यान रखिएगा इसके अंदर का जो आपका सही जवाब होगा, विशेष करके एक बार अगर जो बात किया जाए तो आपने पीछे संदर्भ भी लिया था प्रयागराज का, तो प्रयागराज की जब बात करते हैं तो यही प्रयागराज में ही क्या किया गया है, जहांगीर के पुत्र खुसरो की कब्र बनाई गई है। विशेष हमने आपको पीछे बताया भी था कि जो आपका इलाहाबाद शहर है, इस इलाहाबाद शहर की स्थापना आपके, हालांकि ऐसी मान्यता है प्राचीन समय पे कि इसका जो ब्रह्मा के द्वारा पहला यज्ञ, पहला यज्ञ उसी से प्रयाग लिया गया था, लेकिन आधुनिक इलाहाबाद की जब बात करते हैं तो इसकी स्थापना सोलह सौ सोलह सौ तिरासी, ठीक है, विशेष करके ध्यान रखिएगा इसकी स्थापना जो की गई थी वो की गई थी, सॉरी सोलह सौ तिरासी नहीं, इसका स्थापना हो जाएगा पंद्रह सौ तिरासी, सोलह सौ तिरासी कहाँ से हो जाएगा, सोलह सौ पाँच में तो अकबर मर ही गया था, पंद्रह सौ तिरासी में, ठीक है, विशेष करके पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी में इसका नाम अल्लाह के शहर के नाम से किया गया। और अल्लाह के शहर की अगर बात करते हैं तो वर्तमान जो आपका इलाहाबाद है उसका नाम आपको देखने मिलता है, अकबर के द्वारा विशेषतः इसका किया गया। और पीछे ही हमने बताया था कि जब सलीम, खास करके जो जहांगीर होता है, जब अकबर के संदर्भ में क्या करता है, विरोध करता है, तो जो यहाँ का एक लोकेशन होता है कड़ा, वहीं पे रह करके क्या करता है, वहाँ से लोकेशन से ही एक तरीके से कह सकते हैं कि अकबर का विरोध करता है। और जहांगीर के पुत्र की बात करते हैं खुसरो, जिसने क्या किया था, एक तरीके से यहाँ पे विद्रोह वगैरह किया था और विरोध करने के कारण क्या किया गया था, इसको यहीं पे बंद किया गया था। और जाहिर सी बात है जब बंद होगा कोई व्यक्ति तो भागना भी चाहेगा और इस कंडीशन में क्या होता है, ये भागना चाहता है और भाई साहब भागना तो चाह रहे थे लेकिन सफल हुए नहीं, तो इस कारण से क्या हुआ, यहीं पे इनकी कह सकते हैं अंतर्द्वंद के कारण मृत्यु हुई और मृत्यु होने के साथ ही क्या किया गया, यहीं पे इनको दफना दिया गया। तो जो आज आप इलाहाबाद का किला देखते हैं, विशेष करके अकबर के द्वारा बनवाया गया, तो उसी किले के आसपास आपको देखने मिलता है खुसरो की कब्र। ठीक है, इलाहाबाद की अगर बात करते हैं तो प्रयागराज विशेष आप जानते हैं महाकुंभों के अंतर्गत आजकल चर्चा भी चल रही है और संयोग की बात है कि कल ही आपको एक कुंभ देखने को मिलेगा, विशेष करके उत्तराखंड में। जैसा कि हमने बार बार बताया है कि ये कुंभ आपके हरिद्वार में लगता है और संयोग की बात है कि कल है चौदह जनवरी, चौदह जनवरी को पहला स्नान आपके हरिद्वार में कुंभ मेले का आयोजित भी किया जा रहा है। तो विशेष कुंभ के संदर्भ में कुंभ मेला आपके इलाहाबाद में भी लगता है। तीन नदियों का प्रमुख संगम है, जिसमें अगर बात करें तो आपके गंगा की बात की जाती है, यमुना की बात की जाती है और इसके अलावा सरस्वती की बात की जाती है। ठीक है, तो तीन प्रमुख नदियों का संगम है और यहीं पे कई सारी चीज़ों को और भी हमने देखा, जैसे सिंगवेरपुर की बात की है। सिंगवेरपुर की बात करते हैं तो आपको बताया भी था कि जहाँ से विशेष करके भगवान राम और वो केवट वाला जो संबंध देखने मिलता है वो आपको विशेष करके यहीं पे ही देखने मिलता है। इसके अलावा माघ मेला यहाँ का एक प्रसिद्ध मेला है और इसके अलावा कई सारी चीज़ें और भी आपके इलाहाबाद से संबंधित होती हैं। ठीक है, जिसमें अगर बात करें तो प्रमुख रूप से पहला चीज़ जो आपको देखने मिलता है, जो आपका विशेष करके उत्तर प्रदेश का न्यायालय है, उस न्यायालय की जब बात करते हैं तो वो न्यायालय आपके यहीं पे ही स्थापित है। ठीक है, न्यायालय का एक खंडपीठ आपके लखनऊ में है, लेकिन जो आपका मूल रूप से न्यायालय है जिसकी स्थापना आपके अठारह सौ छियासी में की गई है, उसकी जब बात करते हैं तो ये आपके यहीं पे ही देखने को मिलता है। ठीक है, तो इन सारे संदर्भों को विशेष याद रखते चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर रहे हैं आपके सामने पुनः, और क्वेश्चन कुछ इस तरीके से है कि पुराणों में बरसाना को किस नाम से जाना जाता था। सीधा सा क्वेश्चन है कि जो आपके बरसाना, आज जो आपको राधा रानी का जन्म प्लेस देखने मिला है, बर्थ प्लेस देखने मिला है, उसकी जब बात करते हैं तो ये बरसाना को किस नाम से जाना जाता है। ठीक है, विशेष बरसाना, और बरसाना की जब बात करते हैं तो आपको क्या नाम देखने मिलता है, मधुपुरी, मधुनगरी, मधुपुरा या फिर ब्रह्मसारणी। विशेष इसका सही जवाब क्या होगा? आशीष दुबे, इसका सही जवाब क्या होगा? जल्दी से जवाब करें। अविनाश त्रिपाठी। बरसाना में जो नाम वगैरह देखने मिलते हैं तो बरसाना को पुराने नाम के संदर्भ में विशेष करके किस नाम से जानते हैं?
बरसाना को विशेषतः किस नाम से जाना जाता है, अगर जो इसकी बात करें, जल्दी से इसका जवाब करें। नित्या मिश्रा जी बहुत अच्छी बात है, इसका सही जवाब हो जाएगा आपका डी वाला, बिल्कुल सीधा सा आंसर था, साफ साफ दिख भी रहा था अगर जो थोड़ा सा भी आप गेस लगाते, क्यों? क्योंकि बाकी सारे जो नाम दे रखे हैं वो दे रखे हैं आपके मथुरा के, ठीक है। बाकी अगर बात करें तो मधुपुरी भी मथुरा को ही कहा जाता था, भगवान विष्णु, और <clears throat> मधुनगरी की जब बात करते हैं तो ये भी आपका मथुरा से, और मधुपुरा की जब बात करते हैं तो ये भी आपके मथुरा से, तीनों नाम लगभग एज थे। और इस संदर्भ में अगर बात करते हैं तो मधुपुरा, मधुनगरी, मधु आपके मधुपुरी, तो इन तीनों नगरों का जो संदर्भ होता है विशेष करके आपके मथुरा से होता है। बाकी ब्रह्मसारणी की जब बात करते हैं तो ये आपके बरसाना नगर के बारे में बताता है। ध्यान रखिएगा, मथुरा की जब बात करते हैं तो आप जानते हैं भगवान कृष्ण का जन्म हुआ है, तो इस कारण से भगवान कृष्ण के जन्मस्थली के रूप में आपका विशेष फेमस है। विशेष यहीं पे बात करें तो महाजनपद काल में यहाँ पे सूर वंश के राजाओं का एक तरीके से कह सकते हैं राज हुआ करता था, और सूर वंश के प्रमुख राजा सूरसेन, ठीक है, विशेष करके सूरसेन यहाँ पे देखने मिलते हैं। और इसके अलावा अगर बात करते हैं तो इनकी राजधानी भी क्या थी, आपके मथुरा में ही देखने मिलती है, ठीक है, विशेष करके मथुरा ही देखने मिलती है। अच्छा, एक चीज विशेष याद रखिएगा, जो भगवान बुद्ध, हमने कभी चंद आपको संदर्भ किया था कि मूर्ति कला में जो पहली मूर्ति देखने मिलती है वो आपके बुद्ध को देखने मिलती है। तो मूर्ति कला के अंतर्गत एक मूर्ति कला देखने मिलती है, एक कह सकते हैं मूर्ति बनाने की शैली देखने मिलती है, और उसकी जब बात करते हैं तो उसे हम नाम देते हैं मथुरा शैली, ठीक है। विशेष याद रखिएगा, जो भगवान बुद्ध के आधुनिक तरीके से मूर्ति हैं, जैसे मान लेते हैं हम यूं खड़े हैं और सेम एज इट इज क्या किया, किसी ने मूर्ति बना दी, जैसे हमारे माथों पे जो सिकन आते हैं या फिर जो चेहरे पे हल्के हल्के एक तरीके से कह सकते हैं झाइयाँ होती हैं, या फिर जो कपड़े पहनने के तरीके होते हैं, जैसे मान लेते हैं कि इस तरीके से हमने अपनी बाह को मोड़ लिया तो इस पर क्या हो गए, कपड़े मुड़ने चालू हो गए। तो मतलब एक तरीके से कह सकते हैं एज इट इज जैसा आप रहते हो उस तरीके से उसने क्या किया, जो मूर्ति बना दी उस तरीके से हम देखते हैं। तो ये शैली आपको विशेष करके मथुरा शैली देखने मिलती है, जिसमें भगवान बुद्ध से संबंधित कई सारे मूर्तियां आपको विशेष करके देखने मिलती है। मथुरा की बात करते हैं तो होली के अंतर्गत आप जानते हैं कई सारे होली, जैसे गुलालों की होली की बात करें, फूलों की होली की बात करें, लठमार होली की बात करें, या फिर आप इसमें हुरंगा महोत्सव की जब बात करते हैं तो ये सारे आपको यहीं पे देखने मिलते हैं। मथुरा की अगर विशेष बात करें तो एक चीज और याद रखिएगा कि ये आपके आज यमुना नदी के किनारे देखने मिलता है, आज के यमुना नदी के किनारे देखने मिलता है मथुरा नगरी की जब बात की जाती है। विशेष करके हम किसकी बात करें, आपके मथुरा नगरी की जब बात कर रहे हैं, ठीक है। और कई सारे संदर्भ होते हैं जैसा कि हम इसके बारे में जानते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर रहे हैं आपके सामने पुनः कि विश्व प्रसिद्ध, विश्व प्रसिद्ध अन्नपूर्णा मंदिर प्रदेश के किस जिले में स्थित है। जो आपका अन्नपूर्णा मंदिर है वो आपके प्रदेश के किस जिले में स्थित है। अगर जो इसकी बात करते हैं तो कानपुर में, प्रयागराज में, कन्नौज में या फिर आपके जौनपुर में। विश्व प्रसिद्ध अन्नपूर्णा मंदिर, world famous Annapurna temple is located in which district of the state. इसका सही जवाब क्या होगा?
इसका सही जवाब क्या होगा अगर जो इसकी बात करते हैं? चलिए जवाब दीजिए। और बिल्कुल आदिल बाबू इसका सही जवाब जो हो जाएगा एक बार फिर से हो जाएगा आपका कन्नौज, बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। सी वाले की जब बात करते हैं, हमने पीछे पढ़ भी रखा था, कन्नौज में कई सारे मंदिर वगैरह होते हैं। और कन्नौज की अगर बात करते हैं तो इसे पूरब का ग्रास भी कहते हैं। प्रमुख रूप से इसे पूरब का ग्रास नगर की संज्ञा दी जाती है। इसके अलावा आप जानते हैं इसे ही हम इत्त नगरी की भी संज्ञा देते हैं। विशेष करके ध्यान रखिएगा जौनपुर का अगर जो संदर्भ आएगा तो इसे हम उत्तर पूर्वोत्तर का एक तरीके से क्या कहते हैं, पूर्वोत्तर का सिराज भी कहते हैं। और कभी-कभी इसे सिराजे हिंद भी कहा जाता था। ठीक है, ये पुराने समय पे होता था, आज नहीं होता है। और जौनपुर की बात करते हैं तो आप जानते हैं विशेष करके गोमती नदी के किनारे स्थित है। ठीक है, गोमती नदी के किनारे स्थित है। कई सारे जैसे अटाला मस्जिद हो गए, शाही पुल हो गए, ये सारे कई सारी चीज़ें आपको यहीं पे देखने मिलती हैं। शाही पुल या फिर आपका अटाला मस्जिद, ये कई सारी चीज़ें आपको विशेष करके ही देखने मिलती है। हुसैन शाह सरकी यहाँ का अंतिम शासक था। और विशेष अगर बात करें कन्नौज की तो ध्यान रखिएगा कन्नौज में ही आपके अन्नपूर्णा मंदिर के अलावा और भी कई सारे मंदिर हैं। जैसे विशेष अगर बात किया जाए तो यहीं पे आपको देखने मिलता है एक आपको सप्तमातृका प्रतिमा। सप्तमातृका प्रतिमा का संदर्भ हमने बताया था कि एक साथ क्या है आपकी कई मूर्तियां पैरेलल लगी हुई हैं, एक साथ ही कई सारी मूर्तियां आपकी पैरेलल लगी हैं। और इसके साथ ही एक और मंदिर बताया था विशेष करके पंचवटी मंदिर। पंचवटी मंदिर की जब बात करते हैं तो हमने बताया था कि एक ही साथ क्या है पांच मंदिर अलग-अलग तरीके से बनाई गई हैं, तो उन पांचों शिखरों को एक साथ मिला करके हम उसे नाम देते हैं पंचवटी मंदिर का। यहीं पे अगर बात करते हैं तो एक और मंदिर विशेष याद रखिएगा गौरी शंकर का मंदिर। और गौरी शंकर का जो नाम देखने मिलता है कहीं ना कहीं भगवान शंकर और फिर माता पार्वती के संदर्भ को आपको इंगित करता हुआ दिखाई देता है। ठीक है, तो कन्नौज के बारे में ये सारी चीजें विशेष याद रखिएगा। और कानपुर की अगर बात करते हैं तो कानपुर में आप विशेष जानते हैं एक मंदिर कई बार परीक्षा में पूछा गया है, जेके मंदिर। ठीक है, विशेष करके जेके मंदिर की जब बात करते हैं तो आपका क्या हो जाता है, कानपुर हो जाता है। प्रयागराज में हालांकि कई सारे मंदिर हैं जिसमें आप जानते हैं एक आपके लेटे हुए हनुमान जी की प्रतिमा है और लेटे हुए हनुमान जी विशेष करके। इसके अलावा अगर बात करते हैं तो आप जानते हैं नाग वासुकी की प्रतिमा या कह सकते हैं नाग वासुकी का मंदिर यहीं पे आपको देखने मिलता है। इसके साथ ही कई सारे जैसे सरस्वती कुंड की बात करें या और कई सारी चीज़ों की जब बात करते हैं तो आपके यहीं पे ही देखने मिलता है। ठीक है, तो ये विशेष याद रखेंगे आप प्रयागराज के संदर्भ को। ठीक है, तो इन सारी चीज़ों को विशेष याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं एक बार फिर से कि प्रसिद्ध झांसी के किले का निर्माण विशेषतः किसके द्वारा कराया गया। ये जो आज आप झांसी का किला देखते हैं उस झांसी के किले को विशेष करके किसके द्वारा निर्मित किया गया, अगर जो इसकी बात करते हैं जी, झांसी के किले का निर्माण विशेष करके किसके द्वारा कराया गया, अगर जो इसकी बात करते हैं। चलिए इसका जवाब दीजिए कि झांसी के किले का निर्माण विशेषतः किसके द्वारा कराया गया।
झांसी के किले का निर्माण विशेषतः कैसे कराएं? चलिए अच्छी बात है सौरभ कुमार जी, बहुत अच्छी बात है। अखिलेश, प्रिया शुक्ला, नीरज जायसवाल, बहुत अच्छी बात है। चलिए आप लोग यहाँ पे जवाब देते रहिए, सारी चीज़ें आपकी दिखती हैं। ऐसा नहीं है कमेंट ना देखने का मतलब ये थोड़ी ना कि सारी चीज़ें नहीं आती, आपकी सारी चीज़ें आ रही हैं, बस वही है पैरेलल चलती रहे। हमारा ये मतलब होता है कि इस पर हम ज़्यादा टाइम स्पेंड करें, वहाँ तो आप लोग अपने में लगे ही रहते हो, कोई दिक्कत नहीं होती, ठीक है। चलो क्लास अगर जो अच्छी लगती है तो इसे लाइक और शेयर करिए, बाकी आप अपनी बातें रखते रहिए। ऐसे नहीं है कि आपकी बातें नहीं देखी जा रही हैं, संबंधित जो चीज़ें होंगी उसके ऊपर जवाब दिया जाएगा। और वैसे तो आप लोग इतने परिपक्व ही हो कि अपने में बात कर ही लेते हो, तो कोई दिक्कत ना। चलो यहाँ पे बात करूँ कि झांसी के किले का निर्माण विशेषतः किसके द्वारा कराया गया। झांसी के किले का निर्माण विशेष करके किसके द्वारा कराया गया। और झांसी के किले की अगर बात करते हैं तो विशेष याद रखिएगा इसका जो निर्माण कराया गया था, हमने बताया भी था किसके द्वारा। जी बिल्कुल, बहुत सही आपने कहा, इसका डी वाला सही हो जाएगा। पेशवा बाजीराव प्रथम की जब बात करते हैं, पेशवा बाजीराव प्रथम की जब बात करते हैं तो इन्हीं विशेष के द्वारा सन 1613 ईस्वी में, कब? सन 1613 ईस्वी में इस किले का निर्माण कराया गया था। झांसी का किला हम जानते हैं कि विशेष करके जो यहाँ के राजा हुआ करते थे बुंदेल वगैरह, उन लोगों के साथ और फिर आपके जो मुगल बादशाह हुआ करते थे उनके बीच क्या हो गई, झड़प हुई, जिसके कारण इन्होंने क्या किया, मराठों का संदर्भ लिया, मराठों से थोड़ी सी मदद मांगी और मराठों ने इनका जी भर के एक तरीके से कह सकते हैं मदद भी किया। तो जाहिर सी बात है जब आप किसी से मदद मांगते हो तो उस कंडीशन में उसके एवज में कुछ उन्हें पुरस्कार भी देते हो। और वही बात हुई कि जब यहाँ के विशेष करके बुंदेला राजा थे तो उन लोगों ने क्या किया, मराठाओं को पुरस्कार स्वरूप ये जो झांसी का प्रदेश था, इस झांसी के प्रदेश को क्या किया, मराठाओं को दे दिया। तो मराठा, अब जाहिर सी बात है कि आपके मराठा प्रदेश में रहते थे महाराष्ट्र वाले लोकेशन में, तो यहाँ कैसे आएंगे, तो उस कारण से उन्होंने क्या किया, अपने कुछ सूबेदार यहाँ के लिए नियुक्त कर दिए और जिसमें पहला नाम देखने मिलता है पेशवा बाजीराव प्रथम, जिन्होंने युद्ध लड़ा था, तो उन्हें सौंप दिया गया सोलह सौ तेरह ईस्वी में, सोलह सौ तेरह ईस्वी में। अगर जो इसकी ही बात करते हैं तो ध्यान रखिएगा विशेष करके इसके अंतर्गत कई सारी चीज़ें देखने मिलती हैं। जैसे आप जानते हैं कि इसके कई सारे और भी राजा हुए, जैसे पेशवा बाजीराव, वीर सिंह देव, इसके अलावा जुझार सिंह, इन सब लोगों की जब बात करते हैं तो ये अलग अलग संदर्भ होता है। यहीं पे अगर जो विशेष करके एक चीज़ बताना चाहें आपको, खास करके झांसी को लेकर के, क्योंकि आप जानते हैं इसे हम प्राचीन रूप में बलवंत नगर की संज्ञा देते हैं, ठीक है। पुराने समय पे इसे बलवंत नगर कहा जाता था, हालांकि आधुनिक रूप से इसके जो ओरछा के राजा हुआ करते थे इनके द्वारा विशेष करके इस नगर की स्थापना की गई। और इसके संदर्भ में एक संदर्भित चीज आती है विशेष करके रानी लक्ष्मीबाई का नाम, ठीक है, रानी लक्ष्मीबाई का नाम। और लक्ष्मीबाई की जब बात करते हैं तो आप जानते हैं इनका नाम मणिकर्णिका, मणिकर्णिका के अलावा इनका बचपन का नाम छबीली, छबीली के अलावा विशेष करके मनु। तो ये तो इनके अलग अलग नाम होते हैं। बनारस में इनका जन्म हुआ था, लेकिन आप जानते हैं इनका जो शादी हुआ था यहाँ के खास करके सूबेदार या कह सकते हैं नवाब या पेशवा जो भी आप कह पाए, विशेष करके यहाँ के जो होते थे गंगाधर राव। गंगाधर राव की जब बात करते हैं तो इन्हीं के साथ क्या हुई थी, इनकी विशेष करके शादी हो गई थी आपके 1838 ईस्वी में। कब हो गई थी? 1838 में इनकी शादी गंगाधर राव के साथ हो गई थी। लेकिन आप जानते हैं कि ये क्रम आगे नहीं चल पाया। क्यों? क्योंकि गंगाधर राव के बीच में ही क्या होती है, डेथ हो जाती है और उसके बाद इन्होंने क्या किया, अपने दत्तक पुत्र को एक तरीके से अपने साथ ले लिया था। ठीक है, 1838 में विशेष करके इनकी क्या होती है, गंगाधर राव का यहाँ पे राज्याभिषेक, एक तरीके से सूबेदारी इनको मिलता है और उसके बाद ही आपके 42 में क्या होता है, इनकी शादी हो जाती है। ठीक है, विशेष करके इनकी शादी हो जाती है। अच्छा, एक चीज़ और याद रखिएगा, विशेष करके यहीं से याद आ गया, क्योंकि आप जानते हैं जो झांसी का किला था उसे तो आपके पेशवा बाजीराव के द्वारा बनाया गया था, लेकिन इसके अलावा किले के बाहरी भाग को भी क्या किया गया था, दूसरे बार में बनवाया गया था और वो बनवाया गया था आपके विशेष करके इसी के राजा हुआ करते थे जुझार सिंह। और जुझार सिंह की जब बात करते हैं तो इन्होंने क्या किया था, इस किले के बाहरी भाग को बनवाया था जिसे हम शंकरगढ़ नाम देते हैं, विशेष करके शंकरगढ़ नाम देते हैं। और आपको पता ही है कि रानी लक्ष्मीबाई के द्वारा अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में बड़ी अच्छी तरीके से वीरतापूर्वक सामना किया गया। लेकिन संयोग की बात होती है कि आपके जो सिंधिया के नवाब वगैरह हुआ करते थे राजा, उनके द्वारा क्या गया कि थोड़ा सा एक तरीके से अंग्रेजों का पक्ष लिया गया, जिस कारण रानी लक्ष्मीबाई हार गई। और अठारह सौ अट्ठावन में इस राज्य को क्या किया गया था, आपके अंग्रेजों के द्वारा जो यहाँ के लोकल सिंधिया राजा थे उनको ही क्या किया गया, विशेष करके ये झांसी आपका सौंप दिया गया, सिंधिया राजाओं को दे दिया गया। लेकिन संयोग की बात होती है कि कोई कब तक इसको दे के रखेगा, इस कारण से एक संदर्भ देखने मिलता है आपके अठारह सौ छियासी का। सन अठारह सौ छियासी की जब बात करते हैं तो अंग्रेजों ने क्या किया, अपने पूर्णतः जो भारत इनका था उसके अंतर्गत इसको सम्मिलित कर दिया। ये क्वेश्चन आपसे पूछा भी गया था खास करके कि अंग्रेजों के द्वारा झांसी का विलय कब किया गया, तो ध्यान रखिएगा अठारह सौ छियासी में। कब किया गया? अठारह सौ छियासी में। ठीक है, विशेष करके ध्यान रखिएगा अठारह सौ छियासी में। कब किया गया था? अठारह सौ छियासी में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं आपके सामने पुनः। क्वेश्चन इस तरीके से है कि पूरब का सिराज, क्वेश्चन क्या है कि पूरब का सिराज या फिर सिराजी हिंद नगर किस नदी के किनारे स्थित है। अब तो हमें लगता है ये क्वेश्चन आपके लिए आसान हो गया होगा। क्यों? क्योंकि लगभग इसको आप लोगों ने कर ही लिया था। ठीक है, चलिए फिर भी इसका जवाब दीजिए। अगर जो क्वेश्चन है आपके सामने तो जाहिर सी बात है कुछ इंपॉर्टेंट ही होगा। पूरब का सिराज या जिसे हम सिराजे हिंद भी कहते हैं किस नदी के किनारे स्थित है?
किस नदी के किनारे स्थित है? क्वेश्चन से ही पता चल गया होगा किस शहर की बात की जा रही है, आपके जौनपुर की बात की जा रही है। और जौनपुर की अगर बात करें तो जौनपुर विशेष आप जानते हैं किस नदी के किनारे स्थित है, घा गोमती नदी के किनारे स्थित है। ध्यान रखिएगा जौनपुर के अलावा आपका एक और नगर है सुल्तानपुर, और सुल्तानपुर के अलावा जो आज आपकी आधुनिक उत्तर प्रदेश की राजधानी है लखनऊ, तो ये तीनों नगर क्या है आपके गोमती नदी के किनारे स्थित है। गोमती की अगर बात करें तो आज जो आप पीलीभीत देखते हैं, पीलीभीत में एक झील पड़ता है फुलहर झील से, और फुलहर झील की जब बात करते हैं या जिसे कभी-कभी गोमत ताल भी कहा जाता है, इसी से क्या होती है आपकी गोमती नदी की उत्पत्ति मानी जाती है। ठीक है, तो ये संदर्भ विशेष याद रखेंगे। और यहीं पर अगर बात करते हैं गंगा, तो आप जानते हैं गंगा विशेष करके कानपुर नगर इसके किनारे है। साथ ही साथ प्रयागराज की जब बात करते हैं तो प्रयागराज भी इसी किनारे है। घाघरा की अगर बात करते हैं तो आपने बीच में देखा भी था कि घाघरा का नाम बदल करके अब सरयू कर दिया गया है। और सरयू की जब बात करते हैं तो विश्व प्रसिद्ध नगर अयोध्या, अयोध्या की जब बात करते हैं तो ये अयोध्या नगर इसी के किनारे स्थित है। सई की जब बात करते हैं, इंपॉर्टेंट नाम याद रखिएगा क्योंकि एक बड़ा इंपॉर्टेंट प्लेस है प्रतापगढ़, आंवले के लिए विशेष प्रसिद्ध है। और इस प्रतापगढ़ की जब बात करते हैं तो आपका सई नदी के किनारे स्थित है। ये भी क्वेश्चन आपके पेपर में पूछा गया है तो इस कारण थोड़ा सा इंपॉर्टेंट रखिएगा। प्रतापगढ़ विशेष किसके लिए प्रसिद्ध है तो आपका आंवला, आप जानते हैं विश्व प्रसिद्ध आंवले के लिए प्रसिद्ध है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं आपके सामने पुनः, और क्वेश्चन कुछ इस तरीके से है कि प्रसिद्ध हजरत रोशन शाह, क्या है क्वेश्चन, प्रसिद्ध हजरत रोशन शाह बाबा की दरगाह प्रदेश के किस जिले में स्थित है? किसकी बात हो रही है? रोशन शाह बाबा की दरगाह। अगर जो इसकी बात करते हैं तो आपके बस्ती में, आजमगढ़ में, श्रावस्ती में या फिर जौनपुर में। किसकी बात हो रही है? प्रसिद्ध हजरत रोशन शाह बाबा की दरगाह आपके प्रदेश के किस जिले में स्थित है? चलिए इसका जवाब करिए। रोशन शाह बाबा की दरगाह कहाँ पे आपको देखने मिलता है? इसका सही जवाब क्या होगा? बस्ती में या फिर आपके आजमगढ़ में या फिर श्रावस्ती में या फिर आपके जौनपुर में। रोशन साहब बाबा की दरगाह। और बिल्कुल इसका सही जवाब जो हो जाएगा आपका क्या हो जाएगा, एक बार फिर से बी वाला सही जवाब हो जाएगा, आजमगढ़ की जब बात करते हैं। ठीक है, बी में हो जाएगा आपका आजमगढ़ की जब बात करते हैं तो आजमगढ़ में ही हमने अध्ययन किया था कि प्रसिद्ध हजरत रोशन शाह बाबा की मजार आपके कहाँ पे होती है, आजमगढ़ में देखने को मिलती है। ठीक है, कुछ लोग थोड़ा सा कंफ्यूज हो रहे होंगे, बिल्कुल आपको क्लियर भी होना चाहिए। एक हमने और भी मजार की बात की थी आपके Baliya के रूप में। Baliya की जब बात करते हैं तो रोशन शाह के अलावा एक हमने मजारों का क्रम कई सारा हमने देखा, लेकिन Baliya की जब बात करते हैं तो Baliya में हमने देखा था हजरत सैयद बाबा की मजार। ठीक है, किसके मजार की बात की थी? हजरत बाबा सैयद की मजार।
हजरत सैयद बाबा की मज़ार जो कि आपके Baliya में देखने मिला था, ठीक है, Baliya में देखने मिला था। और यहीं पे अगर बात करते हैं तो विशेष करके आप जानते हैं कि एक मंदिर है आपके नाथ मंदिर के रूप में, ठीक है, नाथ बाबा मंदिर के रूप में आपको देखने मिलता है, विशेष करके जो कि आपके Baliya में ही स्थित है। और इसके अलावा अगर बात करते हैं तो यहाँ पे और भी कई सारी चीज़ें हैं, जैसे आप जानते हैं कि एक विशेष करके मंदिर है जिसका नाम है, हाँ कुछ बताएं अंकित पटेल जी, बताएं क्या दिक्कत है आपको? हाँ ठीक है, कोई नहीं। यहाँ पे हम बात करें रोशन साहब बाबा की मज़ार की, जिसकी अंतर्गत अगर बात करें तो ये आपके आजमगढ़ में स्थित है। Baliya में एक इस तरीके से मज़ार है जिसका नाम है हजरत बाबा सैयद की मज़ार की, ठीक है, जिसके हजरत बाबा सैयद मज़ार की। इसके अलावा अगर बात करते हैं तो यहीं पे आपका एक नाथ बाबा मंदिर भी है। और इसके अलावा अगर बात करते हैं तो यहीं पे आपका एक बाबू राम बाबू राम बाबा का मंदिर भी आपको देखने मिलता है, ठीक है। बाबू राम बाबा का मंदिर भी आपके कहाँ पे, एक आपके यहीं पे ही देखने मिलता है। अच्छा, यहीं पे एक चीज और याद रखिएगा, चित्रगुप्त मंदिर कभी हमने संदर्भित किया था चित्रगुप्त मंदिर को लेकर के, और चित्रगुप्त मंदिर की जब बात करते हैं तो ये मंदिर भी आपको यहीं पे ही देखने मिलता है, ठीक है। तो ये सारे संदर्भ विशेष करके याद रखे चलेंगे, ठीक है, विशेष करके इन सारे संदर्भों का इंपॉर्टेंट करके चलते रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर रहा है आपके सामने पुनः कि प्रसिद्ध जैन मंदिर, क्वेश्चन क्या है कि प्रसिद्ध जैन श्वेतांबर मंदिर प्रदेश में स्थित है। जैन धर्म से संबंधित श्वेतांबर मंदिर ये आपके प्रदेश में कहाँ पे देखने को मिलता है? जैन धर्म से संबंधित विशेष करके आपका श्वेतांबर मंदिर आपके प्रदेश में कहाँ पे स्थित है? श्रावस्ती में, कुशीनगर में, Baliya में या फिर अयोध्या में? और इसकी जब बात करते हैं तो बिल्कुल सीधा सा आंसर है, इसके बारे में तो बताने की जरूरत नहीं है। विपिन कुमार बहुत अच्छी बात है। इसका जो सही जवाब हो जाएगा डी वाला सही हो जाएगा, आपके अयोध्या में देखने मिलता है। जैन श्वेतांबर मंदिर की जब बात करते हैं जो कि कहीं ना कहीं ऋषभ देव के ऊपर आधारित है। जैन धर्म के पहले तीर्थंकर ऋषभ देव की जब बात करते हैं तो इन्हीं के ऊपर आधारित आपका पहला जो मंदिर देखने मिलता है जैन धर्म से संबंधित, वो कि आपके अयोध्या में ही स्थापित है। जिन्हें अगर जो बात करें तो कभी-कभी हम आदि देव भी कहते थे, आदि देव भी कहते थे, इसके अलावा पुरंदर भी कहते थे, विशेष करके आदि देव, और इसके अलावा विशेष पुरंदर भी कहते थे, पुरदेव या पुरंदर जो भी आप कह पाएँ। और यहीं पे अगर बात करते हैं तो वृषभ देव इनका नाम ही था, वृषभनाथ, हालांकि विशेष इनका जो नाम था वो नाम था ऋषभनाथ, ठीक है, ऋषभनाथ, लेकिन जो कहा जाता था वो कहा जाता था ऋषभ देव भी इन्हें कहा जाता था, ठीक है। तो ये विशेष याद रखेंगे। अच्छा, एक चीज़ और विशेष आपको याद होना चाहिए कि आपके पांच जैन तीर्थंकरों की जन्मस्थली के रूप में देखने मिलती है। जैसे पहले की अगर बात करें तो पहले जैन तीर्थंकर आपके ऋषभनाथ यहीं से संबंधित हैं, दूसरे आपके आदिनाथ, दूसरे आपके आदिनाथ, दो आपके हो गए ऋषभ देव और फिर आपके आदिनाथ, दूसरे आदि या जिसे आप कभी-कभी अजीतनाथ भी कहते हैं, अजीतनाथ। तीसरे की अगर बात करते हैं तो तीसरे के रूप में आपको विशेष करके देखने मिलते हैं यहाँ के तीसरे, आपके तीसरे के रूप में जो चौथे नंबर के गुरु थे, चौथे नंबर के तीर्थंकर, जिन्हें हम अभिनंदन नाथ भी कहते हैं, अभिनंदन नाथ भी कहते हैं, जो कि आपके चौथे तीर्थंकर थे। चौथे के अलावा अगर बात करते हैं तो आपके पांचवें तीर्थंकर जो कि सुमितनाथ के नाम से थे, पांचवें जो आपके सुमितनाथ के नाम से थे। और पांचवें के अलावा जो आप जानते हैं चौदहवें तीर्थंकर, चौदहवें तीर्थंकर की जब बात करते हैं जिनके नाम से अगर बात करें तो अनंतनाथ, विशेष करके चौदहवें तीर्थंकर के रूप में नाम देखने मिलता है अनंतनाथ का। तो इस तरीके से कुल पांच तीर्थंकर ऐसे होते हैं जैन धर्म से संबंधित जो कि आपके कहाँ से, आपके अयोध्या से ही संबंधित होते हैं, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट प्लेस होता है अयोध्या, विशेष करके जैन तीर्थंकरों को लेकर के। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रदेश के किस जिले में प्रसिद्ध बहु बेगम का मकबरा स्थित है? बहु बेगम का मकबरा आपके प्रदेश में कहाँ पे देखने मिलता है, ठीक है। विशेष करके आपके जो नवाब हुआ करते थे लखनऊ वगैरह के, उन्हीं से संबंधित आपको देखने मिलता है, ठीक है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? बहु बेगम का मकबरा, बहु बेगम का मकबरा। और बहु बेगम मकबरा बहुत अच्छी बात है, एकदम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। इसकी जब बात करते हैं तो आपके कहाँ पे, फैजाबाद में देखने मिलता है, ठीक है। ध्यान रखिएगा, फैजाबाद की अगर बात करते हैं तो मूल रूप से इसकी स्थापना तो बहुत पहले की गई थी, लेकिन 1730 में, कब, विशेष करके 1730 में आपके नवाब शहादत अली खान, नवाब सादत अली खान के द्वारा विशेष करके इस फैजाबाद नगर की स्थापना की गई। और फिर आगे आप जानते हैं कि विशेष करके 72 में आपके फैजाबाद को क्या किया गया था, जो अवध प्रदेश है इसकी राजधानी, हालांकि 75 में इसे ट्रांसफर करके फिर क्या कर दिया गया था, लखनऊ बना दिया गया था। तो ये आपको विशेष देखने मिलता है। और यहीं पर अगर बात करते हैं तो कई सारे और भी मजार हैं, जैसे बन्नी खान का मकबरा। बन्नी खान के मकबरे की जब बात करते हैं तो आप जानते हैं विशेष करके बन्नी खान जो थी वो आपके नजमुद्दौला की पत्नी थी, और नजमुद्दौला की जब बात करते हैं जो कि आपके बहु बेगम का भाई था, ठीक है। यहीं पे अगर बात करते हैं तो विशेष करके वसीका मस्जिद एक आपका मस्जिद यहीं पे आपको देखने मिलता है, ठीक है। वसीका मस्जिद, वसीका मस्जिद की जब बात करते हैं तो आपके फैजाबाद में ही स्थित है। वसीका मस्जिद के अलावा अगर बात करते हैं तो हमने बताया भी था राठ हवेली, राठ हवेली, और इसका भी संबंध आपके फैजाबाद से ही होता है, ठीक है। किसकी बात कर रहे हैं? राठ हवेली की बात की जा रही है।
और राठ हवेली की अगर बात करते हैं तो आप जानते हैं विशेष करके शुजाउद्दौला से संबंधित है। इसके अलावा अगर बात करते हैं तो मोती मस्जिद, विशेष करके मोती मस्जिद हमने बताया भी था कि दो मस्जिला क्या है आपकी, यहाँ पे एक मस्जिद देखने मिलती है। इसके अलावा कलकत्ता दुर्ग, कलकत्ता दुर्ग ऐसा नाम से पता चलता है कलकत्ता में होगा, लेकिन ध्यान रखिएगा कलकत्ता दुर्ग जो है विशेष करके यहाँ के जो नवाब थे विशेष शुजाउद्दौला, उनकी जब बात करते हैं तो उन्होंने क्या किया था, एक किला बनवाया था और उसे नाम दिया गया था कलकत्ता दुर्ग। इसके अलावा खुर्द महल, और खुर्द महल के साथ ही साथ आपका दिलकुशा पैलेस, दिलकुशा पैलेस की जब बात करते हैं तो ये भी आपका कहाँ पे स्थित है, तो ये भी आपके फैजाबाद अयोध्या में ही आपको देखने मिलता है दिलकुशा पैलेस, ठीक है। और एक चीज विशेष इंपॉर्टेंट रखिएगा, क्यों, क्योंकि दक्षिण कोरिया के बारे में हमने बताया भी था, रानी हो स्मारक, रानी हो स्मारक जो कि वर्तमान गवर्नमेंट के द्वारा इसके लिए विशेष करके एक यहाँ पे स्मारक बनाया जा रहा है। तो ये सारी चीज़ आपकी अयोध्या फैजाबाद से संबंधित है। अयोध्या फैजाबाद की जब बात करते हैं तो आप जानते हैं वर्तमान में सरयू नदी के किनारे स्थित है, ठीक है, सरयू नदी के किनारे स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर रहे हैं आपके सामने पुनः, और क्वेश्चन कुछ इस तरीके से है कि सिंचाई से संबंधित पहला कार्यालय कब खोला गया, ठीक है। क्वेश्चन यही है, सिंचाई से संबंधित आपका पहला कार्यालय जो कि सहारनपुर में खोला गया, तो सहारनपुर विशेष में इसे कब खोला गया, ठीक है। सहारनपुर की जब बात करते हैं तो सहारनपुर विशेष में ये जो सिंचाई का पहला कार्यालय था इसे खोला गया, इसकी स्थापना कब की गई अगर जो बात करें, सिंचाई से संबंधित पहला कार्यालय। और सिंचाई की अगर बात करते हैं तो विशेष आपको पता होना चाहिए कब इसकी स्थापना की गई थी, तो आपके 1823 में सहारनपुर में जो आपके स्थापित की गई थी वो की गई थी आपके 1823 में। सन 1823 में सिंचाई का संबंधित पहला कार्यालय आपके सहारनपुर में खोला गया। और इसके ही अंतर्गत अगर बात करें तो एक चीज और याद रखिएगा, सन उन्नीस सौ तीस, उन्नीस सौ तीस, सॉरी 1830 की जब बात करते हैं तो 1830 में यमुना नदी के ऊपर ही क्या किया गया है, आपका पूर्वी यमुना नहर का भी निर्माण आपके अंग्रेजों के द्वारा कहाँ से किया गया है, सहारनपुर से ही किया गया है। और अगर जो इसकी बात करते हैं तो ये पूर्वी नहर आपका विशेष करके यमुना नहर सबसे पुरानी नहर मानी जाती है और एक बार पहले भी आपके शाहजहां के द्वारा इसकी खुदवाई कराई गई थी, तो ये भी विशेष संदर्भ याद रखिएगा। और सहारनपुर की अगर बात करते हैं तो आप जानते हैं कि पुरानी नहर शाहजहां हो गई, लेकिन अगर जो आपसे पूछ लिया कि बताइए सबसे बड़ी नहर प्रणाली आपके प्रदेश की कौन सी है, तो आपको पता होना चाहिए शारदा नहर प्रणाली, ठीक है। तो शारदा नहर का अगर जो जिक्र आएगा तो सबसे बड़ी नहर प्रणाली, और सबसे पुरानी की अगर बात आएगी तो आपकी पूर्वी यमुना नहर जो कि वर्तमान में 1830 में खुदाई गई, लेकिन इससे भी पहले आपके लगभग 1600 के आसपास विशेष आपको देखने मिलता है कि आपके शाहजहां के द्वारा विशेष करके खुदवाई गई थी। 1638 शायद था, एग्जैक्ट डेट हमें नहीं याद आता है।
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर रहा है आपके सामने पुनः कि प्रदेश की सीमा क्या कह रहा है, प्रदेश की सीमा किस राज्य के साथ सबसे कम लगती है, अर्थात किस राज्य के साथ हमारी सीमा जो है वो सबसे कम देखने को मिलती है। अगर जो इसकी बात करें तो आपके सोनभद्र के साथ, Baliya के साथ, सहारनपुर के साथ या फिर शामली के साथ। विशेष आपके राज्यों के अंतर्गत बात हो रही है और राज्यों के अंतर्गत अगर जो जिलों की बात करें तो उसमें सबसे कम सीमा, क्योंकि आप जानते ही हैं कि हमारी जो सीमा लगती है कुल मिला के आठ राज्य और एक केंद्र शासित प्रदेश से क्या होती है, हमारी सीमा साझा होती है, जाहिर सी बात है। और यहाँ पे क्वेश्चन यही बनता है कि सबसे कम किससे और सबसे ज़्यादा किससे। तो सबसे कम जो होती है वो आपके सहारनपुर से होती है, आप जानते ही हैं सहारनपुर के साथ हमारी सीमा सबसे कम साझा होती है। और यहीं पे अगर जो आपसे बात की जाए सबसे ज़्यादा के संदर्भ में तो आपको पता होना चाहिए सबसे ज़्यादा जो हमारी सीमा साझा होती है वो होती है आपके मध्य प्रदेश के साथ। ठीक है, सबसे कम सीमा सहारनपुर के साथ और इसका जो साझा होता है वो होता है हिमाचल प्रदेश के साथ। हिमाचल प्रदेश के साथ हमारी सीमा सबसे कम लगती है, लेकिन अगर जो सबसे ज्यादा के बारे में बात किया तो आपके क्या हो जाएगा, मध्य प्रदेश के साथ कुल ग्यारह जिलों की सीमा क्या होती है, आपकी साझा होती है। जी, सबसे कम सीमा आपके हिमाचल प्रदेश और सबसे ज्यादा आपके किसके साथ, आपके मध्य प्रदेश के साथ साझा होती है। हिमाचल सहारनपुर की बात करते हैं तो एक चीज और विशेष याद रखिएगा, तीन राज्यों के साथ अपनी सीमा साझा करता है, जिसमें विशेष रूप से हिमाचल प्रदेश, इसके अलावा हरियाणा और इसके अलावा आपका उत्तराखंड। तो ये विशेष याद रखिएगा सहारनपुर के बारे में। ठीक है, ये सारी चीजें विशेष याद रखिएगा। और यहीं पे अगर जो एक चीज बताना चाहे विशेष करके सोनभद्र जिले को लेकर के, तो एकमात्र राज्य जो कि चार राज्यों के साथ अपनी सीमा साझा करता है, जिसमें एक है मध्य प्रदेश, दूसरा है छत्तीसगढ़, तीसरा है झारखंड और चौथा आपका बिहार। तो ये खास करके छत्तीसगढ़ और झारखंड के साथ सीमा साझा करने वाला प्रदेश का एकमात्र जिला है। ठीक है, जिलों के संदर्भ में अगर जो एक चीज बताएं, विशेष करके Baliya उत्तर प्रदेश का सबसे पूर्वी जिला है और सबसे पश्चिमी की जब बात करते हैं तो आपका शामली। चारों दिशाओं के आधार पर जिले हैं, जैसे सबसे पूर्वी Baliya, सबसे पश्चिमी सहारन शामली, सबसे उत्तरी सहारनपुर और सबसे दक्षिणी सोनभद्र। यहीं पे ध्यान रखिएगा एक जिले को लेकर के ललितपुर, और ललितपुर की जब बात करते हैं तो आप जानते हैं कि मध्य प्रदेश के तीनों ओर से घिरा हुआ है और साथ ही साथ जिलों के संदर्भ में केवल एक जिले झांसी से क्या करता है, अपनी सीमा साझा करता है। तो ये सारे पॉइंट विशेष याद रखेंगे। नेक्स्ट की बात करते हैं आपके सामने पुनः कि यमुना नदी का प्रवेश द्वार किसे कहा जाता है। ठीक है, क्वेश्चन ये है, यमुना नदी का प्रवेश द्वार किसे कहा जाता है, जौनपुर, बिजनौर, पीलीभीत या फिर सहारनपुर। चलिए जवाब दीजिए आर के सिंह जी, यमुना नदी का प्रवेश द्वार किसे कहा जाता है। प्रवेश द्वार इन द सेंस यही बात होती है कि नदी विशेष करके जो आपके राज्य में प्रवेश करती है तो किस जगह से प्रवेश करती है, ठीक है, कहाँ से प्रवेश करती है।
इसका सही जवाब क्या होगा? और बिल्कुल यमुना नदी की अगर बात करते हैं तो विशेष याद रखिएगा क्या सही जवाब हो जाएगा इसके अंतर्गत आपका बिल्कुल सहारनपुर ही हो जाएगा। सहारनपुर में हमने पढ़ रखा है फैजाबाद नाम का प्लेस, फैजाबाद नामक प्लेस जो कि सहारनपुर में पड़ता है, वहीं से आपकी यमुना नदी अंदर करती है, तो इस कारण से प्रवेश द्वार माना जाता है। जौनपुर की अगर बात करें तो आपको बताया भी कि गोमती नदी के किनारे स्थित है। इसके अलावा लखनऊ, सुल्तानपुर ये भी गोमती नदी के किनारे स्थित। बिजनौर की अगर बात करते हैं तो आप जानते हैं बिजनौर से आपकी गंगा नदी आपके प्रदेश में प्रवेश करती है, तो इस कारण बिजनौर को गंगा नदी का प्रवेश द्वार माना जा सकता है। पीलीभीत की अगर बात करें तो यहाँ से आपकी गोमती नदी निकलती है, कहाँ से? गोमत ताल या फिर फुलहर झील के स्थान से, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट विशेष याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं आपके सामने पुनः, और नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा कि हड़प्पा सभ्यता संबंधित प्रसिद्ध स्थल आपके सहारनपुर में स्थित है, तो कौन सा प्लेस है? मोहनजोदड़ो, लोथल, कालीबंगा या फिर हुलास। हड़प्पा सभ्यता से संबंधित एक प्रसिद्ध स्थल जो कि आपके सहारनपुर में देखने मिलता है, कौन सा इसका सही जवाब हो जाएगा? चलिए इसका जल्दी से आंसर कर देते हैं, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पे अगर बात करते हैं हुलास को तो ध्यान रखिएगा यही आपके सहारनपुर में स्थित है। बाकी अगर बात करें मोहनजोदड़ो तो आप जानते हैं पाकिस्तान में स्थित है। लोथल की अगर बात करते हैं तो ये आपके गुजरात में स्थित है। कालीबंगा की अगर बात करते हैं तो ये आज जो आप राजस्थान का लोकेशन देखते हैं वहाँ पे देखने मिलता है। और इसके अलावा विशेष करके राखीगढ़ी आप जानते हैं हिसार जो आपका हरियाणा में पड़ता है, ठीक है। तो इस तरीके से विशेष आज की क्लास यहीं तक रखते हैं और विशेष चलते हैं विवेक सर को बर्थडे करेंगे विश, और आप लोगों के साथ भी बड़ा इंपॉर्टेंट सेशन रहा विशेष करके, हालांकि क्वेश्चन तो पंद्रह ही रहे लेकिन कई सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट आपने इसके साथ रिवाइज किया, ठीक है। तो आज की क्लास को यहीं तक रखते हैं, कल फिर।